नमस्कार शर्मा जी, नमस्कार ड्रेक्टर के डॉक्टर सहब, अरे वाह आप गरुडासन कर रहे हैं। गरुडासन हमारे ब्लेड प्रवा को सही रखने और अशुद्यों को फिल्टर करने में किड्नी की मदद करता है। अच्छा शर्मा जी, ये बताए, क्या आप ट्रेक्टर की किड्नी के बारे में जानते हैं। क्या, ट्रेक्टर की किड्नी? डीजल फिल्टर, मतलब ट्रेक्टर की किड्नी, जो की डीजल की अशुद्यों को फिल्टर करता है। डॉक्टर साहब, बात तो सही है आपकी। शर्मा जी, तो आप ये बताए, कि ट्रेक्टर की किड्नी को स्वस्थ रखने के लिए आप कौन सा योगा करते हैं। डॉक्टर साहब, ट्रेक्टर के लिए योगा? जी हाँ, ट्रेक्टर के लिए योगा। सिर्फ आप ही मुझे ट्रेक्टर की किड्नी को स्वस्थ रखने के लिए योगा बताओ। शर्मा जी, ये योगा बिल्कुल सरल है। प्राइमरी फिल्टर, जोकी फीड पंप में लगता है, जिसको हर 50 घंटे या हफ़ते में एक बार साफ करने की आवश्यक्ता है, ताकि उसमें इकठा हुआ पानी वो अशुद्धिया को डीजल लाइन से ड्रेन कर दे। डीजल फिल्टर में दिये गए ड्रेन प्लिक से, फिल्टर असेंबली के अंदर इकठा हुआ पानी वो अशुद्धी को भी ड्रेन करें। इससे आपका डीजल फिल्टर अधिक समय तक आपका साथ निभाएगा। डीजल की गुनवत्ता भी उतनी ही महत्वपूर्ण है, जितना की आपका ओरिजिनल फिल्टर इस्तिमाल करना। अतर सुनिश्चित करें कि डीजल हमेशा अधिकृत और भरोसेमन पेट्रोल पंप से ही भरवाए। डीजल फिल्टर इसको समय पर बदलना भी बहुत ही आवश्यक है। डीजल टैंक में हमेशा कम से कम 5-7 लीटर ड अपने ठीक कहा डॉक्टर साब, आपकी बात में दम है। और अंत में शाम को डीजल टैंक फुल करने के भी अपने ही फायदे हैं। इसकी वजह से ना तो नमी की वजह से पानी फ्यूल टैंक के अंदर इकठा होता है, ना ही टैंक के अंदर जंग लगती है। अच्छा पहिंडरा का ओरिजिनल डीजल फिल्टर अधिकरित सर्विस सेंटर से लेकर ही ट्रैक्टर में डालें। क्योंकि शर्मा जी मार्केट में मिलने वाला हर फिल्टर ओरिजिनल नहीं होता। धन्यवार डॉक्टर सहाब। आज आपने तो ग्यान का भंडार ही खोल दिया। मै इसकी जानकारी अपने मित्र वह रिष्टेदारों को भी दूँगा ताकि वह भी इसका फायदा उठा सके। बहुत बहुत धन्यवाद।